बीपीएससी टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू में कार्यरत जितने भी अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं और आप लोग का सीटेट में नब्बे अंक से कम है और आप लोग का पोस्टिंग सारण यानी छपरा जिले में है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय सारण की तरफ से यहाँ पर जो आपके कार्यालय आदेश जारी किए गए हैं, इसमें आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण सबमिट करने को लेकर बोले गए हैं। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका शाहीन वाला केस है उसके बारे में यहाँ पर आपके जिक्र जो है किए गए हैं कि इस केस में यहाँ पर जो आपका कोर्ट की तरफ से जो आपके आदेश पारित हुए थे उस आदेश के आलोक में यहाँ पर जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से पंद्रह मई 2024 का जो आपका आदेश दिया गया था उस आदेश का यहाँ पर अनुपालन करते हुए यहाँ पर जो आपके सारण के जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके तरफ से यहाँ पर आपके स्पष्टीकरण मांगे गए हैं। ये जो यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा निदेशक का पंद्रह मई 2024 का जो आपका आदेश है ये आपका वही आदेश है जिसमें आपका बोला गया था कि यहाँ पर जो आपका आरक्षण का लाभ होगा वो यहाँ पर बिहार के जो मूल निवासी होंगे सिर्फ उनको ही यहाँ पर जो है वो दिया जाएगा। और यहाँ पर इसमें जो शाहीन वाला मैटर था तो इसमें यहाँ पर अदर स्टेट के जो फीमेल कैंडिडेट थे उनका यहाँ पर सीटेट में पाँच परसेंट का जो आपका छूट वाला यहाँ पर मैटर था तो वो भी यहाँ पर था। तो इसके भी संदर्भ में यहाँ पर आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से बोले गए थे कि जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होंगी उनको यहाँ पर सीटेट में जो आपका पाँच परसेंट का छूट होगा वो यहाँ पर आपके जो है वो नहीं दिए जाएंगे। यानी आप यहाँ पर अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर सीटेट में उत्तीर्णांक हेतु साठ प्रतिशत यानी नब्बे अंक यहाँ पर आपके होने चाहिए। और फिर नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस है वो यहाँ पर आपके दिए गए हैं, यानी B P S C T R E first और यहाँ पर आपका B P S C T R E two. और नीचे उसी को लेकर बोला गया कि जो भी यहाँ पर आपके शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र है वगैरह हैं उससे यहाँ पर अवलोकन करने के बाद यहाँ पर आपका जो योग्यता है वो यहाँ पर विद्यालय अध्यापक हेतु जो है वो समुचित नहीं है। और इसमें देखेंगे तो यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर डिटेल जो है वो दिया गया है। और इस लिस्ट और इस लिस्ट में सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि इसमें सभी यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट हैं सभी लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश की जो है मूल निवासी हैं, जिससे यहाँ पर ये भी आपके जो छवि हैं वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जा रहे हैं, जो कि कुछ लोगों की तरफ से ये भी आपका बोला जा रहा है कि इसमें जितने भी लोग हैं सभी लोग यहाँ पर फर्जी जो है वो कैंडिडेट हैं। हालांकि यहाँ पर फर्जी कहना बिल्कुल यहाँ पर गलत है, क्योंकि यहाँ पर जो आपके बिहार शिक्षा विभाग हों उनका जो भी बीपीएससी को नोटिफिकेशन जारी करने को लेकर बोला गया था और बीपीएससी की तरफ से जो आपका नोटिफिकेशन दिया गया था उसी में यहाँ पर आप देखेंगे तो एक तरीके से जो आपका कन्फ्यूजन है वो यहाँ पर आपके कन्फ्यूजन है और उसी कन्फ्यूजन के आधार पर और एक आपका मामला कोर्ट में भी चला गया और फिर उसके बाद माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके आदेश भी जो है वो दे दिए गए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को जो नौकरी है उसे यहाँ पर आपके जो है हटाए जा रहे हैं। अन्यथा आपने देखा था कि किसी कैंडिडेट की तरफ से आपके आरटीआई जो है लगाए गए थे और उस आरटीआई का जवाब बीपीएससी की तरफ से आपके दिए गए थे कि जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होंगे उनको भी यहाँ पर सीटेट में उत्तीर्णांक हेतु पचपन प्रतिशत यानी आपका सीटेट में यहाँ पर बयासी नंबर है तो आप यहाँ पर बिल्कुल उत्तीर्ण हैं। लेकिन उसके बावजूद भी आप यहाँ पर देखेंगे जो आप लोग का स्पष्टीकरण है वो यहाँ पर आप लोगों से जो है मांगे जा रहे हैं। तो इसमें देखेंगे तो टोटल यहाँ पर इकतालीस जो है कैंडिडेट हैं, जो कि आप यहाँ पर लास्ट में जो कैंडिडेट के यहाँ पर जो सीरियल नंबर है वो आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से जो आपका आदेश जारी किया गया था उसका मुख्य अंश भी यहाँ पर आपके मेंशन जो है किए गए, जिसमें आपका बोला गया था कि यहाँ पर जो आपके सीटेट वाले मैटर को लेकर सीबीएसई से, क्योंकि सीटेट का जो आपका एग्जाम होता है सीबीएसई की तरफ से आपके कंडक्ट कराए जाते हैं, तो सीबीएसई।
के तरफ से यहाँ पर जो आपके मतलब पासिंग मार्क्स को लेकर यहाँ पर आपके दिए जाते हैं, तो उसमें यहाँ पर जो सामान्य श्रेणी के जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर सीटेट में उत्तीर्णांक हेतु साठ प्रतिशत या फिर उससे अधिक अंक रहता है तभी आप यहाँ पर योग्य जो है वो घोषित किए जाते हैं। तो उसके बारे में यहाँ पर आपके मेंशन जो है किए गए हैं और इसमें आप यहाँ पर देखते देख सकते हैं ये जो आपका लेटर है, आप यहाँ पर जब भी आपको लेटर प्राप्त होता है तो यहाँ पर जो आपके स्पष्टीकरण है वो यहाँ पर आपके सबमिट करने को लेकर बोला गया। और इसमें प्रतिलिपि में आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके विद्यालय के एचएम हो या फिर जो भी प्रभारी एचएम हो उनको भी यहाँ पर ये जो आपका लेटर है वो यहाँ पर आपके प्रतिलिपि किए गए हैं। और उनके तरफ से बोला गया है कि यहाँ पर आपके विद्यालय में कोई भी इस तरीके से जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं जिनके यहाँ पर सीटेट में साठ प्रतिशत यानी सीटेट में नब्बे अंक से कम है तो उनका यहाँ पर जो डाटा होगा वो आप यहाँ पर जो है वो दे दीजिएगा, अन्यथा आप यहाँ पर उनका डाटा उपलब्ध नहीं कराते हैं या फिर उनका डाटा आप यहाँ पर छुपा लेते हैं तो यहाँ पर जो विद्यालय के प्रभारी एचएम हो या फिर जो आपके एचएम हो उनके खिलाफ यहाँ पर जो कार्रवाई होगा वो यहाँ पर आपके जो है किए जाएंगे। तो उसको लेकर बोला गया है। और यहाँ पर जितने भी आपके प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी हैं आप लोग का जो भी यहाँ पर प्रखंड आएगा तो उनकी तरफ से यहाँ पर 24 घंटे के अंदर ये जो आपका डाटा है वो यहाँ पर आपके उपलब्ध कराने को लेकर बोला गया है, अन्यथा उनके खिलाफ भी यहाँ पर जो आपके कार्रवाई है वो यहाँ पर आपके जो है किए जाएंगे। अब यहाँ पर इस लिस्ट में यानी ये जो यहाँ पर आपका इकतालीस कैंडिडेट के यहाँ पर जो आपका लिस्ट दिया गया है जिनसे यहाँ पर स्पष्टीकरण सबमिट करने को लेकर बोला गया है, तो आप बोलेंगे कि हम यहाँ पर अब स्पष्टीकरण में क्या हम यहाँ पर जो है वो लिखें। देखिए स्टार्टिंग में आपका अलग मैटर था और अब यहाँ पर आपका अलग मैटर है। आप किसी भी तरीके से अपना स्पष्टीकरण जो है वो लिखते हैं, आपका यहाँ पर जो नौकरी है वो यहाँ पर आपका जाना तय है। यदि मान लीजिए भगवान के तौर पे आपका जो पटना हाई कोर्ट है, यदि हाई कोर्ट की तरफ से, क्योंकि कोर्ट में तो आपका मामला गया है, यदि हाई कोर्ट की तरफ से कोई आपका बचाव हेतु या फिर कुछ भी आपके डिसीजन आ जाते हैं तभी ही यहाँ पर आपकी जो नौकरी होगी वो यहाँ पर आपकी बच सकती है, अन्यथा यहाँ पर जो आपकी नौकरी है वो यहाँ पर आपका जाना जो है वो तय है। क्योंकि ये आपका मैटर किसी एक ज़िले का नहीं है, क्योंकि यदि मान लीजिए किसी एक ज़िले का होता तो हो सकता है कि वहाँ के जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हों उनके ऊपर जो आपके शिक्षा विभाग बिहार सरकार है, यदि उनकी तरफ से कोई आपका आदेश आता तो हो सकता है कि आपका जो मामला है वो यहाँ पर आपके रफा दफा हो जाते या फिर उसी तरीके से जो आपका मामला है उसको यहाँ पर शिथिल जो है वो कर दिया जाता। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें आपका कोर्ट का जो है मामला था और फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक हैं, फिर उसके बाद आपने देखा था कि उप जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक हैं उनके तरफ से भी आपके बाकायदा आदेश इस मैटर पर आपके जारी जो है कर दिए गए हैं। तो उसी आदेश के यहाँ पर जो अनुपालन है वो यहाँ पर जितने भी आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके तरफ से यहाँ पर आपके जो है किए जा रहे हैं। और इस मैटर पर ऑलरेडी आपने देखा था कि स्टार्टिंग में औरंगाबाद, फिर उसके बाद सहरसा, फिर उसके बाद आपने देखा था कि कैमूर यानी जो आपका भभुआ जिला है, तो उसमें यहाँ पर जो भी अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट थी जिनका यहाँ पर सीटेट में नब्बे अंक से कम था बीपीएससी टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू से, तो दोनों लोगों को यहाँ पर जो जॉब है उससे यहाँ पर आपके टर्मिनेट कर दिए गए हैं, यानी उनका जो औपबंधिक नियुक्ति है वो यहाँ पर आपके रद्द कर दिए गए हैं, यानी उनको यहाँ पर सेवा मुक्त जो है कर दिया गया है। तो इसलिए आप अब देखेंगे तो लेकिन आप यहाँ पर पूरा कोशिश करिएगा कि जो आपका स्पष्टीकरण होगा वो आप यहाँ पर जो है वो सबमिट करेगा। और स्पष्टीकरण जब भी आप सबमिट करेगा, करिएगा तो एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें तो आप, हमने आपको स्टार्टिंग में बताया कि किसी भी तरीके से आप अपना स्पष्टीकरण सबमिट करेंगे, इसमें आपके यहाँ पर नौकरी बचने वाली नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आपकी, आप किस तरीके से स्पष्टीकरण सबमिट करेंगे वो लोग तो बस एक तरीके से आपका जमा जो है कर लेंगे, लेकिन उनके ऊपर आप देखेंगे तो माध्यमिक शिक्षा निदेशक का आदेश है तो वो, वो तो यहाँ पर आपका जो स्पष्टीकरण है उस स्पष्टीकरण से यहाँ पर आपकी जो नौकरी होगी वो यहाँ पर आपकी बचेगी नहीं। तो इसलिए आप अपना जो स्पष्टीकरण होगा वो आप यहाँ पर सबमिट करेगा। और स्पष्टीकरण में एक चीज़ आप यहाँ पर कोशिश करिएगा कि जो आपका बीपीएससी की तरफ से जो आपके आरटीआई वाला जो आपका जवाब दिया गया था, जिसमें आपके बोले गए थे कि किसी विशेष राज्य अपितु नहीं, मतलब कि आप अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं, चाहे आप किसी भी राज्य के जो है मूल निवासी हैं, आपका सीटेट में उत्तीर्णांक हेतु पचपन प्रतिशत, पचपन प्रतिशत का मतलब यहाँ पर सीटेट में बयासी नंबर है, तो आप यहाँ पर बीपीएससी की जो आपकी शिक्षक भर्ती है, जो कि बीपीएससी टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू या फिर टीआरई थर्ड या फिर जो आपकी टीआरई फोर्थ होगी, तो आप सभी लोग को पता है कि बीपीएससी के माध्यम से वो आपकी शिक्षक भर्ती कराई जा रही है। तो इसमें वो जो आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाता है बीपीएससी की तरफ से आपके नोटिफिकेशन जो है वो जारी किए जाते हैं। यदि मान लीजिए शिक्षा विभाग की तरफ से आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो वो आपका अलग मैटर होता, लेकिन यहाँ पर जो आपका नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर आपका बीपीएससी की तरफ से जारी किया जा रहा है और वो जो आपका आरटीआई का जवाब था वो भी यहाँ पर आपकी बीपीएससी की तरफ से जो है वो दिए गए थे। तो वो जो आपका आरटीआई का जवाब होगा उसे आप संलग्न करिएगा और जो यहाँ पर आपका स्पष्टीकरण होगा तो उसमें आप अपना जो भी यहाँ पर आप लिखना चाह रहे हो, ऑलरेडी आप लोग यहाँ पर जानते होंगे कि स्पष्टीकरण में किस तरीके से हम यहाँ पर जो जवाब होगा हम यहाँ पर जो है बनाएंगे। बाकी इसको लेकर कई पीछे भी आपके वीडियो जो है बने थे और उसको भी आप जो है देख सकते हैं और जो आपका स्पष्टीकरण होगा उसे आप यहाँ पर जो है वो सबमिट कर दीजिएगा। और अब यहाँ पर देखिए इस मैटर पे क्या होता है, कई लोग यहाँ पर जो कोर्ट वगैरह है उसमें यहाँ पर आप लोग जो है वो लड़ रहे हैं और स्टार्टिंग में तो औरंगाबाद की तरफ से आपके हटाए गए थे तो संख्या यहाँ पर कम था, फिर उसके बाद सहरसा और कैमूर भभुआ जिले की तरफ से यहाँ पर नौकरी से आपके हटा दिए गए, तो यहाँ पर संख्या जो आपका है वो यहाँ पर आपका थोड़ा सा सही है, मतलब यहाँ पर सपोर्ट को लेकर देखेंगे तो वो यहाँ पर आपके सही हैं। और यहाँ पर जब इकतालीस कैंडिडेट के यहाँ पर लिस्ट आपका जारी कर दिया गया और यहाँ पर स्पष्टीकरण आपके मांगे जा रहे हैं, तो यहाँ पर ये जो आप कैंडिडेट होंगे शायद यहाँ पर संभवतः आप लोगों को भी यहाँ पर पता चल ही गया होगा कि कुछ ही दिन के बाद यहाँ पर आपको भी नौकरी से जो है वो हटा दिया जाएगा। तो जो भी यहाँ पर आप लोग का जो समय है या फिर कोर्ट वगैरह में है तो आप यहाँ पर सही तरीके से अपनी पक्ष वगैरह बात वगैरह जो है वो रखिए। देखिए इस मैटर पे कई लोगों की तरफ से आपके बोले जा रहे हैं कि यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं वो लोग यहाँ पर फर्जी जो है वो कैंडिडेट हैं, कुछ लोगों की तरफ से आपके ट्वीट भी जो है किए जा रहे हैं। तो देखिए फर्जी वगैरह के फर्जी वगैरह के यहाँ पर आपका मामला नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि यदि कोई भी किसी भी तरीके से किसी भी डिपार्टमेंट में फर्जी वाड़ा करके वो नौकरी मतलब पाता है या फिर नौकरी करता है तो संभवतः देखेंगे तो मैक्सिमम यहाँ पर चांस होता है कि वो लोग कभी नौकरी से हटते ही नहीं हैं। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि कोई दूसरे की डिग्री पे अपना नौकरी कर लिया, किसी के पास डिग्री नहीं था डिग्री बनाकर जो है वो नौकरी कर लिया, किसी के पास डिग्री नहीं था बिना डिग्री का ही वो जो है वो नौकरी कर रहा है, नौकरी जो है वो कर रहा है, तो उसके पीछे कोई बड़े बड़े लोग जो है वो लग जाते हैं तभी उनकी नौकरी जो है वो जाती है, अन्यथा वो लोग अपना पूरा ज़िंदगी तक जब तक उनकी नौकरी होती है तब तक वो नौकरी जो है वो कर लेते हैं। तो उसी तरीके से यदि ये लोग भी यहाँ पर फर्जी होते तो संभवतः आप यहाँ पर देखते हैं तो इस स्पष्टीकरण में इन लोग का यहाँ पर जो नाम हो नाम होता वो यहाँ पर आपके नहीं होते। और संभवतः यहाँ पर यदि इनको यहाँ पर नौकरी से हटाया जाता तो यदि ये लोग फर्जीवाड़ा करके नौकरी यदि पाए होते तो संभवतः ये लोग ये लोग मतलब इन लोग का जो नौकरी से जो चयन प्रक्रिया निरस्त करने को लेकर है तो वो भी यहाँ पर आपका बचा जाता, क्योंकि ऑलरेडी इनको पता है कि हम फर्जीवाड़ा तरीके से नौकरी कर रहे हैं तो संभवतः जो फर्जीवाड़े कैंडिडेट होते हैं वो यहाँ पर बचे जाते हैं। तो यहाँ पर जो आपका नोटिफिकेशन है उसमें यहाँ पर बेसिकली आपके कन्फ्यूजन का मैटर है और यहाँ पर जो टोटल यहाँ पर कन्फ्यूजन को लेकर है तो यहाँ पर जो आपके शिक्षा विभाग हैं वो यहाँ पर ए, मतलब खुद जो है वो कन्फ्यूज हैं। और यहाँ पर जो आपका बीपीएससी है, बीपीएससी की तरफ से बोला जा रहा है कि नहीं आप इतने नंबर आपके हैं और आप अदर स्टेट के जो फीमेल कैंडिडेट हैं या फिर बेसिकली हम यहाँ पर सामान्य श्रेणी की महिला कैंडिडेट को लेकर बात करें तो आपका सीटेट में पचपन प्रतिशत होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से तो आपके हर एक चीज़ काम कंप्लीट करा लिए जा रहे हैं, मतलब फॉर्म भी सबमिट करा लिया जा रहा है, आपका एडमिट कार्ड भी जारी किया जा रहा है, आपका आप से एग्जाम भी जो है वो लिए जा रहे हैं और आपका जो रिजल्ट है वो भी बीपीएससी की तरफ से आपके दे दिए जा रहे हैं। और फिर शिक्षा विभाग के पास आप जा रहे हैं तो शिक्षा विभाग की तरफ से आपको बोला जा रहा है कि नहीं इस तरीके का आपका आदेश है और आपको यहाँ पर नौकरी में जो है वो नहीं रखा जा सकता है। तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो आपका यहाँ पर अब पूरा फोकस होना चाहिए वो यहाँ पर आपके कोर्ट की तरफ से, कोर्ट की तरफ आपका पूरा फोकस होना चाहिए, क्योंकि आपके पास जो आखिरी रास्ता है वो यहाँ पर आपका कोर्ट का ही रास्ता है। यदि आप शिक्षा विभाग के पास जाते हैं तो कोई यहाँ पर आपका सुनवाई नहीं होने वाला है। आप किसी भी जिला शिक्षा पदाधिकारी या फिर कहीं पर भी जाइएगा शिक्षा विभाग बिहार सरकार के पास तो कोई यहाँ पर आपका सुनवाई नहीं होने वाला है। बस यहाँ पर आपके पास जो रास्ता होगा वो यहाँ पर आपके पास कोर्ट का जो है वो रास्ता होगा। कोर्ट से आप जीत जाते हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि आपको यहाँ पर नौकरी से हटा दिया गया तो फिर आपको यहाँ पर नौकरी पे नहीं रखा जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप ए, मतलब ऐसा बोला जाएगा कि आपको तो अब नौकरी से हटा दिया गया, अब यहाँ पर आपका कोर्ट का जो डिसीजन होगा वो यहाँ पर आपके मान्य नहीं होंगे, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं। आपको यहाँ पर नौकरी से हटा दिया जा रहा है, आप कोर्ट का डिसीजन लाएंगे तो कोर्ट को भी तो यहाँ पर बाकायदा पता है कि आपको यहाँ पर नौकरी से हटाया गया, तब तो यहाँ पर आपने कोर्ट में आया है। तो फिर आप यहाँ पर कोर्ट से आप जीत जाते हैं तो यहाँ पर पूरा चांस होगा कि आपको यहाँ पर फिर से जो नौकरी होगा उसमें यहाँ पर आपके जो है वो रख लिए जाएंगे। लेकिन इसमें बहुत आप लोग को मेहनत जो है वो करना होगा, क्योंकि ये आपका राज्य सरकार का मामला है और जो आपके हाई कोर्ट के डिसीजन होते हैं मैक्सिमम यहाँ पर जो आपके डिसीजन होते हैं राज्य सरकार के फेवर में ही जो है होते हैं। लेकिन नॉर्मल सी बात है, यहाँ पर लड़ना तो आपको पड़ेगा ही। तो आप यहाँ पर कोर्ट की तरफ जो आपका रुख होगा पूरा आप अच्छे तरीके से और संख्या बल के आधार पर जो और जो भी आपके तथ्य या फिर जो भी पक्ष होंगे उसे आप यहाँ पर मजबूती के तरीके से जो है वो रखिएगा। तो अभी के लिए तो बस इतना ही अपडेट है। बाकी इसके संदर्भ में जैसे भी अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आते रहते हैं आप सभी लोगों को पता होगा कि हम इस platform right to education India जो शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.